बाइस मार्च से प्रारंब होने वाले बास्तंती नवरात्री की तैयारी को लेकर चर्शा की गए इसमें आज महामाया कार्याले में कलेक्टर सौरप सिंग के नेतत्वों में सभी विभागों की बैठक ली गए जिसमें पुलिस विभाग, स्वास्त विभाग, पीड़ुटी, विद्धुत विभाग, नगरिये पिशासन, वान विभाग के अला अधिकारी मौझूद रहे जिसमें सभी को सुव्यवस्ति तरीके से नवरात्री संपन कराने के लिए जिम्मेदारियां दी गए मामाया मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष आसीस तिंख ठाकोर एवं मैनेजिंग ट्रस्टी सतीश शन्वारे सबसे पहले बैटक की शुरुवात की जिसमें सभी विभागों के अधिकारियों को भामाया में आयोजीत होने वाले नो दिनों के नवरात्री पर्व की रूप रेखा के बारे में बताया गया नवरात्री में भीड को ध्यान में रखते हुए और मंदिर में आने वाले दैशनार्थियों को किसी भी प्रकार के असुईदा ना हो इसलिए सभी विभागों को अपने अपने दैशनार्थ का निर्वाहन करने के लिए आदेशित किया गया महा माया मंदिर टर्स्ट के अध्यक्ष आसिस्थाकुर ने बताया कि हर नवरात्री के पहले होने वाले प्रिशासनिक बैठक जो होती है उसी रूटीम के हिसाब से इस बार 22 मार्चिंग मार्च तक होने वाले नवरात्री के लिए आज कलेक्टर ने सभी विभाग को अपनी जिम्मेदारी के साथ नवरात्री संपने कराने को कहा है जिसमें सभी विभाग के अधिकारियों की मौझूद्गी रही और सभी नवरात्री में मंदिर ट्रस्ट के साथ सायोग करने की बात कही जिसमें आने वाले दर्शनार्थियों को किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो और सभी आने वाले दर्शनार्थियों को दर्शनलाब मिल सकी इसके लिए मंदिर टरस्ट भी तैयारी में जुटी हुई है रदानगुर से ताहीर अली की रिपोर्ट कि लोग आराम से दर्शन कर सकें सुरक्षा है लाइट की व्यवस्ता भरपूर होनी चाहिए स्वास्त के लिए जो एक बस रहती जिसमें स्वास्त उसको यहां पर रहे नौ दिन यहां रहे फाइर बेग्रेट नौ दिन यहां रहना चाहिए अब जय को लेकर की जो अभी जो दर्शन करने आ रहे हैं उनको किसी भी प्रगार की को तक्लीफ नहीं हों भीड को ऐसे movement करा जा ताकि किसी भी दर्शनाजी को को तक्लीफ नहीं हो